नमस्का दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चनल पीके गुरूजी में आज के अपने इस वीडियो में हम एक मैत का पिसन डिसकस करेंगे तो हमेहां जिस पिसन की बात करेंगे उसको पहले देख लेते हैं तो प्रसन हमारा क्या है प्रसन हमारा है कि एक कमरे की चारों दीवारों का छित्रफल 660 बर्ग मीटर है और उसकी लंबाई उसकी चोड़ाई से दुगनी है यदि कमरे की उचाई 11 मीटर हो तो उसके फर्स का छित्रफल कितना होगा ठीक है उसने कहा कि एक कमरा है जिसकी चारों दीवारों का छितपल दिया है छेर्शो साथ बर्ग मीटर दूसरी कंडिशन दीहे कि जो उसकी लंबाई है उसकी छोड़ाई से दुबनी है और कमरे की जो उचाई है वह है 11 मीटर है हमसे पूचा है कि जो कमरा है उसके फर्स का छितफल कितना है यहनि फर्स का छितफल लंबाई गुड़ा चोड़ाई यहनि हमें लंबाई निकाल ला है और चोड़ाई निकाल ला है अब हमें लंबाई भी नी दी गई है और चोड़ाई नी दी गई है लेकिन उनके बीच में एक रिलेशन दिया गया है जो चोड़ाई से दुगनी है क्या लंबाई तो हमें माल लेते हैं कि जो कमरे की चोड़ाई है वह कितनी है x ठीक है यह हमने मान ली है कि जो कमरे की चोड़ाई है वह है एक्स मीटर है तो जो कमरे है उसकी लंबाई कितनी हो जाएगी 2 x मीटर क्यों फिर चोड़ाई की क्या है दुग नहीं है तीसरी चीज उसमें उचाई हमें दे रखती है मुचाई बरावर दिया है हमें 11 मीटर तो हमने उसको लिख लिया ठीक है यहां तक आपको समय में आ गया होगा हमने चोड़ाई मानी एक्स मीटर तो लंबाई कितनी हो जाएगी 2x क्योंकि यह तो प्रस्न नहीं कहा है कि जो उसकी लंबाई है चोड़ाई की क्या है दोगनी ह फिर उचाई उचाई ने दी हमें 11 मीटर अव हमें दिया गया है चारों दिवारों का चेत्रफल उसने हमें कितना दिया है। 660 Берг मीटर ठीक है तो कमरे की चारों दीवारों का चित्रफल का यहांँ पर सूत्र लग जाएगा क्या होता है दो इस दो हो जाएगा 60 अब इन सब कि मान है हमारे पास 2 लंबाई कितनी है, 2 x, चोडाय कितनी है, x, और उंचाय कितनी है, 11 बड़ावाभा जाएगा, 606, तो 2 x और 1 x मिलके क्या हो जाएगा, 3 x, गुरे 11 बड़ावाभाभाभा छेशनो, 60, हम x को यहाँ रखते हैं, बागी साथ को नेचे बेज देते हैं, भागे 2 गु तो गोडा 10 बराबर 20 मीटर और चोड़ाई चोड़ाई तो है X तो यह हो जाएगी 10 मीटर ठीक है तो हमारी लंबाई मिल गई हमें और चोड़ाई मिल गई अब हमें निकाला हैं फर्स का छेत्रफल फर्स का छेत्रफल बराबर क्या हो जाएगा लंबाई गुड़ा चोड़ाई लंबाई है 20 और चोड़ाई है 10 20 धम हो जाएगा 200 बर्ग मीटर ठीक है तो हमारे कमरे का फैस का चितपल नकाल आया 200 बर्ग मीटर ठीक है तो इसमें हमने क्या किया कि जो जो हमको दिया था वो हमने लेखा जैसे उसने कहा था चारों दिवारों पर चितपल 660 तो हमने यह भी लिखा है उसकी लंबाई उसकी चोड़ाई से दुगनी तो हमने चोड़ाई को X माना तो लंबाई 2X हो गई उचाए 11 दे गई थी तो 11 लिख दी यहाँ पार सूत्र लगा दिया कमरे का चितपल का जिससे कि हमें X की बेलू मि दिया लंबाई गुड़ा चोड़ाई दोनों की बेलू रख दी तो हमारा आंसर निकल के आ गया ठीक है तो ऐसे ही नौलेज बढ़ाने वाले वीडियो लिखने के लिए जुड़े रहिए आपके अपने चैनल पीके गुरू जी के साथ नमस्कार कर दो हमारा आंसर नमस्कार